इंडियन प्रेमियर लीग सीजन 11 की शांदार शुरुवात हो चुकी है जहां मुंबई के वानखेडे में खेले गए पहले मैच को चन्नाई सूपर किंग्स ने मुंबई को एक विकेट से हराया तो वही आज रात 8 बजे से कोलकाता की इडन गाडन्स में कोलकाता नाइट राइडर्स और रॉयल चैलेंजस बैंगलूरू के बीच भिढ़न्त होगी ये मैच इसलिए भी खास है क्योंकि पिछले 7 सालों में ऐसा पहली वार होगा जब कोलकाता की टीम अपने बुर्फ कप्तान गौतम गंभीर के विना मैदान पर उतरेगी बेरहाल आज गौतम गंभीर मैदान पर तो उतरेंगे लेकिन कोलकाता के टीम के साथ नहीं बलकि अपनी होम टीम दिल्ली डेर डेविल्स के साथ बताते दिल्ली का मैच आज दिल्ली के फिरोशा कोटला के मैदान परकिंग्स 11 पंजाब के बीच होगा तो देखना दिल्ली के नए कप्तान गौतम गंभीर अपनी नए टीम में कैसा परफॉर्मेंस देते है तो वही दूसरी तरफ कोलकाता नाइट राइडर्स अपने पूर्फ कप्तान गंभीर को भुला कर नए कप्तानी के नेतरूत में कैसा कमाल करती है ये देखना भी काफ लोस किरिपू